Kotlin coroutines यानी कि वो ब्रह्मास्त्र जिसकी सहायता से आज के मॉडर्न एरा के अंदर मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट को किया जाता है। आज हम उसी ब्रह्मास्त्र के बारे में समझने जा रहे हैं और एक्सप्लोर करने जा रहे हैं कि एक्चुअली में है क्या ये coroutines. तो हाय गाइस, मैं विशाल कुमावत आप सभी लोगों का Neat Roots पे एक बार फिर से वेलकम करता हूं और आज के इस Kotlin के सीरीज में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं। सो गाइस, आने वाले अपकमिंग कुछ वीडियोस के अंदर अपन Kotlin coroutines को डिटेल में पढ़ रहे होंगे, अपन जान रहे होंगे Kotlin coroutines क्या है। सो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सो दोस्तों, आप सभी लोगों ने अगर रिसेंट कुछ टाइम में किसी भी क्रिएटर को फॉलो कर रहे हो तो जब भी वो बात करते हैं कि आपको मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट करना है तो वो आपको दो ऑप्शन देते हैं, जावा और Kotlin, और वो आपको बोल देते हैं कि यार आपको Kotlin पढ़ लेना है। और Kotlin क्यों करना है उसके लिए एक तो रीज़न देते हैं कि सिंटैक्स छोटा है, जो कि ठीक है, हमने देख लिया कि सिंटैक्स छोटा है, मतलब प्रीवियस कुछ वीडियोस में अपन ने देखा है और लास्ट I guess 1 year से अपन Neat Roots के ऊपर भी, it's not 1 year, it's around 2 years Neat Roots के ऊपर अभी अपन Kotlin में ही कर रहे हैं, तो ठीक है, सिंटैक्स छोटा है, समझ में आ गया। सेकंड जो चीज़ अपने को सब लोग बताते हैं वो बताते हैं coroutines के बारे में कि यार Kotlin में ना coroutines हैं। अब ये है क्या, अब आज अपन उसी चीज़ को जानने जा रहे हैं कि एक ऐसा कौन सा रीज़न है, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी वजह से हर कोई बोल रहा है कि तुम Kotlin करो क्योंकि Kotlin में कोरूटीन होता है। अब नाम बहुत बार सुना है लेकिन अब आज इसको अपन डिटेल में जानने वाले हैं। तो अब मैं आपको जिससे पहले Kotlin coroutine बताऊं उससे पहले मैं आपको एक, अ, एक कहानी सुनाता हूं जिसकी हेल्प से आपको पता चलेगा कि क्या होता है Kotlin coroutines, ठीक है। तो सपोज करो कि आप एक छोटे बच्चे हो, ठीक है, मतलब अभी आप क्या एक छोटे बच्चे हो, टीनेजर हो, मतलब वो, वो उस टाइम की बात कर रहा हूँ जब अपन अपने पास साइकिल हुआ करती थी, ठीक है, और बाइक नहीं हुआ करती थी, बाइक घर वाले नहीं देते थे, ठीक है, या सिंपल में कहूँ तो जिस टाइम पे फ़ोन नहीं होता था, ठीक है, उस टाइम की बात है ये। तो उस टाइम पे क्या होता था कि जब भी घर पे हलवा बन रहा होता था तो मतलब मेजोरिटी ऑफ द टाइम क्या होता था कि मम्मी को बाद में याद आती थी, अरे यार चीनी तो है ही नहीं। फिर मम्मी क्या करती थी, फटाफट से अपने को पैसे देती थी और बोलती थी जा भाग के जा चीनी लेके आ। और फिर हम वो पैसे लेके हलवे के लालच में जल्दी से भाग के जाते थे शॉप के ऊपर और अपन जाके किराने वाले भैया को बोलते थे भैया चीनी दे दो। तो अपने साथ चोट क्या होती थी वहाँ पे कि वो बोलता था कि यार, अ, किराने वाले भैया ना अभी ऊपर खाना खाने गए हुए हैं, ठीक है, वो अभी शॉप पे है नहीं, आप एक काम करो 5-10 मिनट रुक जाओ, वो आ जाएंगे। अब अपना क्या होता था कि अब अपन वहाँ पे रुक जाते थे, तो वो 5-10 मिनट नहीं, वो आता था आधे घंटे बाद, ठीक है, तो आधे घंटे तक अपन ब्लॉक हो गए, वहीं बैठे हैं। फिर वो आधे घंटे बाद आएगा, फिर वो अपने को चीनी देगा, फिर अपन घर पे आएंगे, फिर हलवा बनेगा। तो ये तो थी आम जिंदगी। फिर एक दिन अपन ने 10th के एग्जाम पास किए, अच्छे नंबर से पास हो गए, तो फिर घर वालों ने खुश होकर दिला दिया फ़ोन। अब ज़िंदगी में आ गया थोड़ा सा ट्विस्ट। अब क्या होता है, और ट्विस्ट के साथ बाइक भी आ गई, ये भी नई चीज़ हो गई अपने पास साथ, ठीक है। तो अब पहले साइकिल पे जाते थे, अब क्या करते हैं, बाइक लेके जाते हैं दुकान पे, और जैसे वो बोलता है कि भैया तो खाना खाने गए हुए हैं, आप ना 10-15 मिनट रुक जाओ, तो अपन रुकते नहीं। अब अपन बोलते हैं काम कर, ये ले मेरा नंबर।
जैसे ही भैया आ जाए नीचे शॉप पे मेरे को फ़ोन कर देना, मैं आ जाऊँगा और वहाँ से फटाफट से अपन भाग के आ जाते हैं और इतनी देर दूसरा काम कर लेते हैं घर पे, ठीक है। और जैसे ही उधर से फ़ोन आता है कि हाँ ठीक है भैया आ गए, अब आप लेके जा सकते हो, फटाफट से अपन, अपन चीनी लेके आ जाते हैं और हलवा बन जाता है। तो अब अपन डबल काम कर सकते हैं उस टाइम के अंदर। तो ये जो मैंने आपको कहानी सुनाई, ये कहानी एग्जैक्टली कोरूटीन की कहानी। तो देखो क्या कहानी है यहाँ। देखो जब भी Android के अंदर ऐसा काम होता है जिसके अंदर आपको टाइम लगता है, जैसे किसी नेटवर्क से डेटा फैच करके लाना है। सपोज करो आपका किसी रिमोट सर्वर पे डेटा पड़ा हुआ है। अब मैं अगर एग्जांपल लूँ यहाँ पे, तो अभी आईपीएल चल रहा है, तो अपन लोग क्या करते हैं कि फटाफट से जियो सिनेमा पे जाते हैं और आईपीएल लगा लेते हैं, ठीक है। अब मैं फ़ोन की बात कर रहा हूँ, ठीक है, अभी कोई मेरे को ये नहीं बोलेगा मैं तो टीवी पे देखता हूँ स्टार, स्टार स्पोर्ट्स पे, तो ठीक है। तो अपन ऐसा आईपीएल देख रहे होते हैं, तो होता क्या है कि अब जैसे अपन क्लिक करते हैं उसके ऊपर, आइकन के ऊपर, तो ऐसा तो है नहीं कि जैसे मतलब मैच के ऊपर जैसे क्लिक करते हो तो इंस्टेंटली अपना आईपीएल चल जाता है। उसमें ना मतलब 5-10 सेकंड का डिले होता है, वो चलने में थोड़ा सा वो बफरिंग करने में डिले होता है। तो पहले क्या होता था कि जब भी क्लिक करते थे तो स्क्रीन हैंग फ्रीज, फ्रीज हो जाती थी, ठीक है। जैसे वहाँ पे क्लिक किया तो सब कुछ फ्रीज हो गया, फिर 5-7 सेकंड, सेकंड ऐसे फ़ोन अटका रहेगा, फिर आईपीएल चलेगा, ठीक है। तो ये वो चीज़ हो गई कि जब भी किसी रिमोट सर्वर से डेटा लाना होता है, भाई आपका आईपीएल कहीं और चल रहा है, वो इंटरनेट के थ्रू आपके पास आ रहा है, तो एक रिमोट लोकेशन होगी ना वो। तो जब भी रिमोट सर्वर से आपके पास कुछ भी चल रहा होता है तो वहाँ पे क्या हो गया कि आपको टाइम लग रहा है, मतलब आपने क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद आपका डेटा आने में आपको थोड़ा सा टाइम लग रहा है। तो जितनी देर टाइम लग रहा है पहले आपकी ऐप उतनी देर के लिए हैंग होती थी, ठीक है। हैंग होती थी या फिर सिंपल कह सकते हैं फ्रीज होती थी या फिर वेटिंग में चली जाती थी, ठीक है। मतलब हैंग नहीं होती थी बट वो वेटिंग में होती थी, उतनी देर अपन कुछ कर नहीं सकते उस ऐप के अंदर। लेकिन अब क्या होता है, जैसे ही क्लिक करते हैं तो, अ, मतलब फटाफट से क्या होता है कि कुछ ना कुछ होता रहता है ऐप के अंदर, मतलब ऐसा नहीं लगता है कि यार ऐप हैंग हो गई है, फ्रीज हो गई है, टाइम लगेगा, कुछ ना कुछ वो एनिमेशन कुछ ना कुछ चलता रहता है, ठीक है। और जैसे ही वहाँ से डेटा आ जाता है तो अपनी ऐप वापस रिज्यूम हो जाती है, वहाँ से अपने को मैच दिखाने लग जाती है। तो यहाँ पे हुआ क्या, अब जो लेटेस्ट है उनमें क्या हुआ कि भाई अगर सर्वर से डेटा आने में टाइम लग रहा है, ठीक है, तो अपन क्या बोल रहे हैं कि एक काम करो, तुमको टाइम लग रहा है उतनी देर के लिए तुम ये आईडी रखो, एक इंटरनली इनमें कुछ आईडी होती है वो भी अपन आगे देखेंगे, मतलब फोन मोबाइल नंबर समझ लो कि अपना जो ऐप है वो एक मोबाइल नंबर देता है उस एपीआई को कि एक काम कर, ये मेरा मोबाइल नंबर पकड़, जब तेरा डेटा आ जाए तब मुझे बता देना, मैं इतनी देर जाके दूसरा काम कर लेता हूँ, ठीक है। तो जो दूसरा काम कर लेते हैं उसमें अपन कुछ और उतने टाइम के अंदर ऐप को फ्रीज नहीं करवा के कुछ और ऐप के फंक्शनलिटीज परफॉर्म कर लेते हैं, वेदर वो आपको एनिमेशन दिखाना हो गया या ऐड दिखाना हो गया, ठीक है। तो ये सारे काम इतनी देर में हो जाते हैं। तो अब एक बेसिक आइडिया तो लग गया है अपने को, ठीक है। अब थोड़ा सा टेक्निकल समझेंगे क्योंकि ये तो मतलब एक आइडिया था, लेकिन अब टेक्निकल समझने जा रहे हैं होता क्या है बेसिकली, ठीक है। तो देखो जब भी कोई भी यहाँ पे टास्क होता है जिसके अंदर आईओ ऑपरेशन होता है या सीपीयू बाउंड टास्क होता है, ठीक है, या कोई भी एपीआई फैच करनी पड़ती है अपने को, ठीक है। मतलब आईओ से मेरा मतलब है इनपुट आउटपुट से रिलेटेड कोई टास्क हो गया, मतलब जैसे मान लो कोई फाइल डिलीट कर रहे हैं, कोई फाइल सर्च कर रहे हैं, या फिर आ, कोई फाइल डाउनलोड हो रही है, या मतलब कुछ भी जो इनपुट आउटपुट से रिलेटेड है वो काम हो गया, या फिर सीपीयू बाउंड टास्क हो गया, जैसे जिसमें सीपीयू बहुत ज़्यादा कंज्यूम होता हो। For an example video editing कर रहे हो आप फ़ोन के अंदर, या फिर पबजी खेल रहे हो, मतलब बीजीएमआई खेल रहे हो, इट्स नॉट पबजी, अब ये बीजीएमआई है, शॉर्ट में बोल तो बगमी है इंडिया में, ठीक है। या फिर आप कहीं एपीआई से डेटा उठा के ला रहे हो, तो जब भी ऐसा कुछ भी काम होता है तो इनमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इनके अंदर सपोज करते हैं कि ट्वेंटी सेकंड का टाइम लग रहा है ईच के अंदर, ठीक है। तो ट्वेंटी सेकंड ईच का यहाँ पे टाइम लग रहा है। कमाल की बात अब आती है, अपना जो फ़ोन होता है उसमें सीपीयू होता है, ठीक है। ये अपना क्या है, सीपीयू है। सीपीयू को प्रोसेसर को सीपीयू बोलते हैं, ठीक है। सीपीयू और प्रोसेसर दोनों अलग अलग चीज़ नहीं है, सीपीयू और प्रोसेसर दोनों सेम चीज़ ही होती है। वो जो कंप्यूटर के लैंग्वेज में अपन जिसको सीपीयू बोलते हैं ना, वो कैबिनेट होता है, वो डब्बा जो होता है उसको कैबिनेट बोलते हैं, सीपीयू प्रोसेसर को ही बोलते हैं, ठीक है। तो सपोज करो ये अपने पास फोन का सीपीयू है, फोन का प्रोसेसर है, ठीक है। अब जितनी भी ऐप होती है ना अपने फोन के अंदर, उनको मतलब टेक्निकलिटीज में तो थोड़ा डिफरेंट होता है, अगर इन डेप्थ और टेक्निकलिटीज में जाऊँ तो मैं, बट थोड़ा सा तुमको मैं हाई लेवल आइडिया लेके समझाता हूँ। तो हर ऐप को ना एक सीपीयू का ये पार्ट मिलता है, ठीक है। क्या मिलता है, एक सीपीयू का ये कोना मिलता है। ये वैसे तो बहुत बड़ा होता है सीपीयू में, ये ये जो पार्ट्स होते हैं ना इनको, ठीक है, ये बहुत बड़े होते हैं, ठीक है। यहाँ पे तो मैंने कितने बना दिए, सोलह बना दिए, तो सोलह ही नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर आपका सिक्सटी फोर बिट का सीपीयू है तो आप लगा लो टू की पावर सिक्सटी फोर जब करोगे तो उतना इसके अंदर वो होती हैं, बिट्स होती हैं, ठीक है। सपोज करो आपकी जो ऐप है उसको ये इतना रिसोर्स मिला हुआ आपके सीपीयू का, ठीक है। इसको वैसे थ्रेड भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो रिसोर्स आप अब आपको आपकी ऐप को ये रिसोर्स मिल गए यहाँ से, ठीक है, ये सीपीयू का रिसोर्स मिल गया। अब ये जो रिसोर्स है वो सोनली रिस्पॉन्सिबल है फॉर यूआई वर्क। अब यूआई वर्क देखो क्या होता है, ध्यान रखना किसी भी Android ऐप को 16 एमएस के अंदर रिफ्रेश करना होता है स्क्रीन को। अब ये क्यों करना पड़ता है, क्योंकि स्क्रीन की एक प्रॉपर्टी होती है कि स्क्रीन किसी भी चीज़ को ज़्यादा देर के लिए होल्ड नहीं कर सकती है, ठीक है। अब ये स्क्रीनिंग में कुछ होता है, ठीक है, मतलब हर 16 एमएस में एक बार ऐप को रिफ्रेश करना होता है, मतलब स्क्रीन को बार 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 रिफ्रेश करना होता है। तो जो ये आपका पार्ट है ना, ये जो सीपीयू आपको मिला हुआ है, इसका प्राइमरी काम क्या है, स्क्रीन को मेंटेन करना, स्क्रीन को रिफ्रेश करते रहना बार बार, स्क्रीन के ऊपर जो भी हो रहा है वो दिखाना, ठीक है, यूआई से रिलेटेड काम करना। तो इसीलिए इसको बोला जाता है यूआई थ्रेड। क्या बोला जाता है, यूआई थ्रेड। तो जो अपनी ऐप को एक थ्रेड मिला सीपीयू में से, एक सीपीयू का पार्ट मिला, एक रिसोर्स मिला, वो जो है वो सोनली रिस्पॉन्सिबल है अपनी यूआई को संभालने के लिए। मतलब करता तो ये सारे काम ही है, मतलब ऐसा नहीं है कि इसके ऊपर आप सर्वर से डेटा नहीं ला सकते हो, एपीआई नहीं कॉल कर सकते हो, आई ऑपरेशन नहीं कर सकते हो, सारे कर सकते हो, बट इसका जो प्राइमरी काम होता है वो होता है यूआई को हैंडल करना, तो इसलिए इसको बोलते हैं यूआई थ्रेड। और यही अपनी ऐप को मिलता है एक। अब समझो यहाँ पे मैंने कोई फाइल का इनपुट आउटपुट करना है, तो मैंने एग्जाम्पल के लिया हुआ है ट्वेंटी सेकेंड, ट्वेंटी सेकेंड और सोलह एम एस कितना बड़ा डिफरेंस है। मेरे को ऐप को हर सोलह एम एस में रिफ्रेश करना है और मेरे को यहाँ पे ट्वेंटी सेकेंड लग रहे हैं। सपोज करो तुम एक सेकंड के लिए, अगर सेकंड नंबर जीरो के ऊपर, अब यहाँ पे मैं बना रहा हूँ सेकंड नंबर जीरो के ऊपर मेरी अगर ऐप रिफ्रेश हुई, उसके बाद नेक्स्ट टाइम कब रिफ्रेश होगी, सेकंड नंबर सोलह के ऊपर।
ठीक है। उसके बाद 32 के ऊपर। अब ये जो टाइम पीरियड है बीच के अंदर 1 2 3 4 5 6 ऐसे 15 तक, और यहाँ से भी जो डिस्टेंस बच गया इसके अंदर जो करना है वो कर लो। तुमको आईओ करना है आईओ कर लो, एपीआई कॉल करनी है एपीआई कॉल कर लो, या व्हाटएवर जो भी तुमको करना है वो कर लो, वो हो जाएगा। अगर ये गलती से, ये जो तुम्हारा टास्क है, अगर ये गलती से टाइम ले गया 15 से ऊपर, यानी कि 16 पे जंप कर गया, तो इसका मतलब अब यूआई जो है हैम्पर होना शुरू हो गई है। हैम्पर से मेरा मतलब यहाँ पे अटकना शुरू हो गई है, दिक्कत आनी शुरू हो गई है। तुमने बहुत सारी ऐप्स चलाई होंगी आई थिंक, अगर जो स्पेशली जो पुरानी ऐप्स हो उनमें तुम ये इशू देखोगे, नई वाली में नहीं देखोगे जो भी Kotlin पे बनी हुई हो, ठीक है। पुरानी ऐप में क्या होता है, तुम एक बार जैसे चालू करते हो तो वो एक बार हैंग हो जाती है, फिर एक बार हैंग होने के बाद फिर सही चलने लग जाती है। वो क्यों होता है? क्योंकि वो भी जावा पे बनी हुई है और जावा में कोरूटीन है नहीं, ठीक है। तो उनमें ये दिक्कत क्या आती है कि जब भी तुम कुछ ऐसा कर लेते हो जो कि इसको हैम्पर कर रहा है सोलह एम एस को, तो फिर वो ऐप को हैंग होने लग जाता है, यूआई रिफ्रेश नहीं हो पाती। अगर सपोज करो कि ये जो तुम्हारा जो भी काम था वो ट्वेंटी फोर सेकंड के ऊपर जाके रिजॉल्व हुआ, तो अब तुम्हारी एप्लीकेशन का जो यूआई वो 24 के ऊपर रिफ्रेश होगा, तो 16 से लेकर 24 के बीच में तो ऐप हैंग हुई ना। ये जो प्रॉब्लम है ये आती है नॉर्मल प्रोग्रामिंग के अंदर, ठीक है। क्यों आती है? क्योंकि यहाँ पे सिर्फ यूआई, यूआई जो है वही संभालने के लिए एक थ्रेड अपने को मिला हुआ है। तो इसका जावा में सॉल्यूशन क्या होता था कि आप नया थ्रेड बना लो, ठीक है। एक और आप एक काम करो, सीपीयू से एक और रिसोर्स मांग लो जो मिल जाता है, ठीक है। एक और आप एक काम करो, एक और ये रिसोर्स मांग लो, भैया सीपीयू को बोलो कि भैया तो मेरे को ना एक और ही रिसोर्स दे दे और ये जो एपीआई का काम है मैं उसके ऊपर करवा लूँ, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे ये तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे ना एक दिक्कत होती है, वो है कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग की। अब ये क्या होता है, ये बेसिकली ओएस वालों के, जिन्होंने ओएस पढ़ रखी है उनको बड़े अच्छे समझ में आएगा, नहीं समझ में आया तो तुम ये समझ लो कि यार उस सीपीयू को बताना कि भाई तू ये कर, फिर वो अपना कुछ मतलब जो अपने को अलग से अपने थ्रेड लिया ना, ये थ्रेड, ठीक है, न्यू थ्रेड, अभी जो न्यू थ्रेड लिया है ना, अब इसको समझाना कि भाई तू एक काम कर, ये काम कर, तो उसके लिए कॉन्टेक्स्ट को थोड़ी देर के लिए रोकना पड़ता है, स्विच करना पड़ता है कि ये तू एक काम कर, ये पकड़, ये काम कर, ठीक है। जैसे अगर मैं तुमको सिंपल में समझाऊं तो तुमको तुम्हारे छोटे भाई को आ, कभी एटीएम से पैसे निकालना सिखाते हो तुम, तो तुमको क्या करना पड़ता है कि तुमको खुद को जाना पड़ता है, उसको बताना पड़ता है इस बटन पे क्लिक कर, यहाँ पे अमाउंट डाल, यहाँ पे पिन डाल, यहाँ पे ये अकाउंट टाइप सेलेक्ट कर, तो ये सारी चीज़ें करना, तो आपका टाइम खराब होता है ना, तो वही टाइम खराब होता है यहाँ पे सीपीयू का कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग में। तो जावा के साथ ये दिक्कत थी, तो यहाँ पे ये सब जावा के अंदर प्रॉब्लम चलती रही। लेकिन फिर अपने पास आया Kotlin, और Kotlin बोला तुम एक काम करो, सारी कहानी को भूल जाओ तुम और तुम यूज करो coroutines को। अब कोरूटीन देखो क्या होता है, अब बात करते हैं कोरूटीन क्या होता है, ठीक है। कोरूटीन बेसिकली दो वर्ड से मिला हुआ है, बना हुआ है, मतलब को और दूसरा रूटीन। को का यहाँ पे मतलब है कंकरेंट, ठीक है, कंकरेंस, कंकरेंट टास्क। कंकरेंट का मतलब होता है पैरेलली एक दूसरे के साथ ही चल रहे हो। रूटीन का मतलब होता है टास्क, ठीक है, यानी कि पैरेलल टास्क चल रहे हो, कॉन्करेंट टास्क चल रहे हो, ठीक है। मतलब यहाँ पे यहाँ पे दो टास्क एक साथ चलाए जा सकते हैं। अब समझो ये क्या है, मतलब कैसे होगा ये। तो जो अभी तुमको मैंने सीपीयू बना के दिखाया था, उसमें जो एक अपने पास यूआई थ्रेड था, इसमें बेसिकली क्या होता है, तो जो अपने पास ये यूआई थ्रेड था, इसमें बेसिकली अपन क्या करते हैं कि जब भी कोरूटीन में अपन होते हैं, जब भी Kotlin में होता है, तो ये क्या करता है, डिस्पैचर को लॉन्च करता है। किसको लॉन्च करता है? डिस्पैचर को। बताएंगे आगे डिस्पैचर क्या होता है, ठीक है। तो ये अपने पास एक होता है डिस्पैचर। तो डिस्पैचर करता क्या है कि डिस्पैचर को कोरूटीन दे देता है टास्क। तो डिस्पैचर क्या करता है कि इन टास्क को लॉन्च करता है कोरूटीन के अंदर। तो कोरूटीन क्या होते हैं, लाइट वेटेड थ्रेड होते हैं, मतलब तुम ये समझो थ्रेड को भी और पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो थ्रेड्स से छोटा हो गया कोरूटीन, तो कोरूटीन फास्ट होता है क्योंकि थ्रेड से भी छोटा है। कोरूटीन की खास बात क्या होती है कि ये ना सस्पेंड हो सकता है। सस्पेंड से क्या मतलब है यहाँ, जैसे मैंने तुमको एग्जांपल दिया कि भाई तुम शॉप पे जाके अपना नंबर दे के आ जाओगे, तुम ना आते ही कॉल कर लेना, ठीक है। जैसे अपना जो शॉप वाले भैया वो आ जाए तो मेरे को कॉल कर लेना। तो कोरूटीन की ये खास बात होती है कि सस्पेंड होता है। सस्पेंड भी वही चीज़ है कि भाई अगर मुझे टाइम लग रहा है, मुझे टाइम लग रहा है मतलब एपीआई से डेटा लाना है, अब उसमें मेरे को टाइम लग रहा है, तो जितनी देर टाइम लग रहा है उतनी देर ऐसा नहीं होगा कि ये जो कोरूटीन है वो ब्लॉक पड़ा रहेगा, ये कोरूटीन वहां पे हो जाएगा सस्पेंड, और जितनी भी इसने सीपीयू ऑक्यूपाई किया हुआ था उसको कर देगा रिलीज। जैसे इसने उसको रिलीज किया तो अब वो सीपीयू किसी और काम में आ सकता है, ठीक है। तो वो सीपीयू अब क्या होगा, किसी और काम में आ जाएगा Android के अंदर। और जैसे ही एपीआई का रिस्पॉन्स आ जाता है तो वो कोरूटीन वापस वहां से कंटिन्यू हो जाता है। तो इसका मतलब जब भी टाइम लगता है अब तब क्या होता है, सस्पेंड हो जाता है कि मेरे को टाइम लग रहा है तो एक काम करो, मैं थोड़ी देर के लिए सस्पेंड हो जाता हूँ, जब मेरा काम मतलब जो मेरे को काम करवाना वो जब एक्टिव हो जाए तब मुझे वापस बताना। इतनी देर के लिए जो रिसोर्सेज उनको रिलीज कर देता है। इस वजह से अपने पास कोरूटीन बड़े फास्ट होते हैं क्योंकि ये सीपीयू के ऊपर लोड नहीं डालते हैं, जितनी देर जरूरत हो उतनी देर एक्टिव रहेगा, टाइम लग रहा है कुछ और हो रहा है तो ये सस्पेंड हो जाता है, अपनी जो मेमोरी उसको रिलीज कर देता है, सीपीयू उसको रिलीज कर देता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे डिस्पैचर क्या करता है, बेसिकली डिस्पैचर लॉन्च करता है coroutines को, ठीक है। तो ये तीन थ्रेड्स के अंदर बेसिकली चार थ्रेड्स के अंदर ये लॉन्च करता है, ठीक है, कर सकता है बेसिकली, ठीक है ना, चार थ्रेड्स में लॉन्च कर सकता है। देखो कौन कौन सा है, पहला है आयो, दूसरा है मेन, तीसरा है डिफॉल्ट और चौथा है अनकन्फाइंड। देखो आयो क्या होता है, जब भी इनपुट आउटपुट का काम होता है, जैसे तुमको किसी फाइल में कुछ डेटा राइट करवाना है, तुमको कोई गाना प्ले करना है, किसी गाने को डिलीट करना है, मतलब जब भी फाइल से रिलेटेड काम होता है तो वो किसमें आता है, आयो के अंदर, इनपुट आउटपुट के अंदर। तो जब भी ऐसा कुछ काम करना होता है तो वो जाता है अपने आयो के अंदर। तो डिस्पैचर क्या करता है कि उसको किस पे लॉन्च करता है, आयो थ्रेड के ऊपर, ठीक है। तो इसके अंदर अपना फाइल से रिलेटेड काम हो जाएगा, ठीक है। जब भी फाइल से रिलेटेड काम करेगा तो डिस्पैचर इसको आयो थ्रेड के ऊपर लॉन्च करेगा। अभी आयो थ्रेड के ऊपर लॉन्च करने से मेरा मतलब है कि इसमें कोरूटीन चलेगा आयो टाइप का, ठीक है। तो आयो थ्रेड के ऊपर चल जाएगा। उसके बाद अपना आता है मेन थ्रेड। मेन थ्रेड अपना यूआई थ्रेड ही होता है, ठीक है। तो इसके ऊपर कभी कुछ नहीं लॉन्च करना होता है, क्योंकि इसके ऊपर कुछ भी लॉन्च कर दिया तो वही दिक्कत हो जाएगी कि भाई ऐप जो है वो हैंग होना शुरू हो गई है, और हैंग नहीं हो इसीलिए तो कोरूटीन को लाए थे। तो कभी भी मेन थ्रेड जिसको यूआई थ्रेड भी बोलते हैं उस पर कभी काम नहीं करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं डिफॉल्ट की। डिफॉल्ट जो अपना होता है वो सीपीयू बाउंड टास्क करने के काम में आता है, ठीक है। तो देखो सीपीयू बाउंड टास्क क्या होते हैं, देखो सबने पबजी खेला है, सबने बीजीएमआई खेला, बहुत खेला है, मैंने तो बहुत खेला है, ठीक है। मेरे कॉलेज के दिनों में मैंने बहुत खेला है, मतलब केडी मेरी बहुत कम थी यार, मतलब पॉइंट में कुछ कुछ थी, एक भी नहीं थी, मतलब बड़ा गंदा खेलता था, लेकिन खेलता था, बहुत खेलता था। अगर आपने भी खेला है तो यार कमेंट कर देना, ठीक है। तो होता क्या है उसमें, जैसे मानो मैंने कहीं कभी गोली मारी किसी बंदे को देख के, तो अगर वो बंदा दूर है तो यार मेरी, तुमने भी चीज़ नोटिस करी होगी, थोड़ी सी मतलब ऊपर मारनी पड़ती है, ठीक है, गोली, ताकि वो उतनी दूर जाके उसके लगे। अपन को, अपन ने ये समझा है कि अच्छा ठीक है गोली नीचे हो जाती है। वो क्यों नीचे हो जाती है कि भाई फिजिक्स के हिसाब से जब कोई किसी गोली को बहुत दूर मारोगे तो किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आप अर्थ के पैरेलली थ्रो करोगे तो वो ग्रेविटी की वजह से कुछ दूर के बाद नीचे डिप होना शुरू हो जाएगा। तो वो कितनी दूर जाके कितना डिप होगा, कहाँ जाके जमीन में लग जाएगा, ये किसके बेसिस पे कैलकुलेशन होगा, ये मैथमेटिकल फॉर्मूलाज के बेसिस पे कैलकुलेशन होगा ना, इसको ट्रेजेक्टरी बोलते हैं बेसिकली, ठीक है। तो जब ट्रेजेक्टरी के लिए प्रोजेक्शन, ट्रेजेक्टरी, कुछ ये दो वर्ड्स के लिए काम में आते हैं, ठीक है। तो इसके ट्रेजेक्टरी के पाथ को जब हम डिफाइन करेंगे तो उसके लिए मैथ्स को काम में लेना पड़ेगा। तो मैथ्स का मतलब सीपीयू पे हैवी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। तो जब भी कुछ भी इस तरीके का काम करना होता है, सीपीयू पे हैवी कैलकुलेशन करनी है या सीपीयू से रिलेटेड जितना भी काम होता है सीपीयू बाउंड, जिसमें सीपीयू बड़े अच्छे से काम में आएगा, तो वो हमेशा डिफॉल्ट के ऊपर चलाते हैं, क्योंकि default is the is the dispatcher, ठीक है, जो कि सीपीयू बाउंड टास्क करता है, ठीक है। और अनकन्फाइंड का मतलब होता है जब मुझे पता नहीं है खुद को भी ये किस टाइप का टास्क है, मतलब अनस्पेसिफाइड, ठीक है, तो उसके अंदर अपन चलाते हैं अनकन्फाइंड के ऊपर, ठीक है गाइस। सो आई होप आपको coroutines के बारे में समझ में आया होगा coroutine क्या है, क्यों काम में लेने हैं और क्या इनमें कॉन्सेप्ट होता है। अगर ये समझ में आ गया तो नीचे यार कमेंट कर देना ताकि मुझे पता चल जाए कि क्या सीन है। और यहाँ पे कुछ रह गया हो, कुछ नहीं समझ में आया, कुछ डाउट आ रहा तो वो भी कमेंट कर देना ताकि मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर कर दूँ। नहीं तो होगा ये कि मतलब अभी मतलब तुम कमेंट करोगे नहीं, तुम सोचोगे कि भैया अगली वीडियो में बता देंगे, तो भैया को तो पता चलेगा नहीं कि यार कोई चीज़ छूट गई या कोई कन्फ्यूजन रह गया, तो भैया तुमको कैसे क्लियर करेंगे। तो बेटर है कि तुम कमेंट कर दो मेरे को ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में ये जो जो अगर कुछ यहाँ रह गया हो, कुछ नहीं समझ में आया, ताकि उसको मैं क्लियर करवा दूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर अब अपन प्रैक्टिकली थोड़ा सा coroutine की तरफ मूव करेंगे। तो आज की वीडियो के अंदर अपने coroutine की सिर्फ थ्योरी जानी है, नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन जैसे मैंने बताया coroutines के बारे में और डेप्थ में जाएंगे। तो गाइस यार अपना अपना कमेंट कर देना और वीडियो को लाइक जरूर करना है, ठीक है, क्योंकि यार मतलब मैं देख रहा हूँ यार इतना सपोर्ट आ नहीं रहा। अब जब सपोर्ट ही नहीं आएगा तो यार मतलब वही बात है ना, मतलब दिमाग खराब हो जाता है, काम करने का मन नहीं करता है। तो मेरे दिमाग में बहुत सारे प्लान्स चल रहे हैं, बहुत सारे आपके लिए मैं ऐप्स लाइंड अप पड़ी है मेरे पास, मेरे को बनानी है, मतलब जैसे डेटिंग ऐप हो गई, एक मैं गेमिंग ऐप भी बनाने की सोच रहा हूँ, एक Earning App बनाने की सोच रहा हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें मेरे माइंड में चल रही है, बट लाइक सपोर्ट मेरे को आ नहीं रहा है, तो फिर बनाने काम करने का मन नहीं करता, क्योंकि फिर वो एक मोटिवेशन नहीं रहता। तो अगर आप मेरी बात समझ गए हो तो ठीक है, आप वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो, अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर कर दो। सो चलिए मिलते हैं गाइस, मिलते हैं इससे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जहाँ पे अपने coroutine डिस्कशन को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएंगे।